नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं स्पोर्च क्लब ओफिशल इंडिया का ओफिशल डूप चैनल और हम आपका स्वागत करते हैं हमारे एक और नए वीडियो में तो आज का वीडियो होने वाला है नागेश रुफी 2023 के पांचवे एडिशन में नवे दिन के हाइलाइट के ओपर जहां पर आपको देखेगी टीम्स अक्शन में ग्रूप डी की तो जो ग्रूप डी का मैचेस है वो आज से शुरू हो चुके हैं याने कि 11 फरवरी 2023 से शुरू हो चुके हैं और 11 फरवरी 2023 को आज के दिन हमें पहला मुकाबला देखने मिला जब आपको गुजरात खेलते वे नज़राया मद्देप्रदेश के विरुद सुबे 9 बजे व उनने बीस ओवर में मैसिव 220 रंज बनाए बहुत ही असानी के साथ और उनके बीवन खिलाडी नरेश ने 64 रंड बनाए 47 गेनों में पांच बैतरीन बाउंडरी उसके जवाब में पूरी की पूरी मद्रदेश की टीम जो है 112 रंज बना सकी 9 विकट के नुकसान पर जिसमें टॉप स्कोरर रहे रामपाल विके बीतरी की लाड़ी उन्होंने मातर रंज बनाए 46 गिनों में 44 एक मातर की लाड़ी वो रहे जिसने पूरी मद्रदेश के बैटिंग ओर्डर को समाविकर रखा उसके अलावा पूरी की पूरी मद्रदेश की टीम जो है कुछ नहीं कर सकी और असान सी हार उन्हें मिली जो दूसरा जो मुकाबला आज कहता वो दोस्तो था उत्तरा खंड बना हर्याना के बीच में हर्याना इस ग्रूप में as a hot favorite जैसे कि मैंने बोला हैं और वही उन्होंने काम किया 224 रंज बना दिये उन्होंने 200 ओर्स में और उनमें बहतरी स्को यहां पर आपको देखने मिले दीपक मलिक का शतक 140 रंज 72 गेनों में जिसमें उन्होंने 22 चौके और तीन भेतरी छके भी जड़े जिसके जवाब में उतरा खंड की टीम 174 बना पाई जिसमें गंबीर ने 89 रंज बनाए और दीपक रावत ने 38 रंज बनाए उतरा खंड के यह काफी आपे डिसपॉइंटिंग हार रही पचासी रंस लेकिन से वो हारे हैं और बहुत अच्छे से चेस कर रहे थे लेकिन कह सकते हैं कि हरयाना की टीम को आप वीट करना इतना असान नहीं रहता है बहुत टाफ रहता है तो यह तो दोस्तों पहले दिन का हाल चाल रहा यह तो पहले दिन का हमने सीन और बवाल देखा दूसरे दिन याने की बाकी सारे दिन ग्रूप D के उसके बाद अभी ग्रूप A के माचे शुरू हो जाएंगे फिर ग्रूप C के माचे शुरू हो जाएंगे और ग्रूप F के भी गेम अभी शुरू होने वाले हैं तो सारा ह आल चाल आपको हमारे YouTube चैनल पर ही मिलेगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कहते हीजएगा धन्यवाद